क्या BJP पसमांदा मुसलमानों के बाद ईसाइयों को रिझाना चाह रही है? ये सवाल इसलिए क्योंकि BJP जोरों शोरों से अपने मिशन 2024 में लगी हुई है। लोकसभा चुनाव 2024 की तैयारियों में जुटी BJP की नजर पसमांदा मुसलमानों के बाद अब ईसाई वोटरों पर है। तभी ये खान पान, ये प्री क्रिसमस बैश, भोजन आयोजन हो रहे हैं। मगर ऐसा क्या हो गया कि सबको यूं लगने लग गया? क्या है पूरा मसला और क्या है इस भोजन के राजनीतिक मायने, आज इस वीडियो में बताएंगे। हेलो, मैं हूं साहिबा खान और आप देख रहे हैं UNCUT. तो शुक्रवार को नई दिल्ली में RSS की संस्था राष्ट्रीय ईसाई मंच ने चर्च के पादरियों और ईसाई नेताओं के लिए भोज का आयोजन किया। अल्पसंख्यक कल्याण मंत्री जॉन बरला ने खुद इसकी मेजबानी की है। मोदी सरकार के आने के बाद ऐसा पहली बार हुआ जब किसी मंत्री ने ईसाई नेताओं के लिए भोज की मेजबानी की हो। रिपोर्ट के मुताबिक केरल, जम्मू-कश्मीर, उत्तर प्रदेश, झारखंड और मध्य प्रदेश समेत 7 राज्यों के चर्च प्रमुखों को इस भोजन के लिए invitation भेजा गया था। मगर भोज क्रिसमस का है तो उसमें ये राजनीतिक मायने क्यों हैं? दो पॉइंट्स में मैं समझाती हूँ। 2020-2021 में चर्च और ईसाई समुदाय के लोगों पर देश भर में कई हमले हुए, जिसको लेकर के केंद्र सरकार पर सवाल उठे। चर्च के प्रमुखों को भोज में बुलाकर BJP सबका साथ सबका विकास का संदेश देने की कोशिश कर रही है। Kashmir समेत दक्षिण के कुछ राज्यों में चुनाव होने हैं। यहाँ आदिवासी बेल्ट में ईसाई समुदाय के लोग कई सीटों पर निर्णायक भूमिका में हैं। भोज के बहाने BJP ईसाई समुदाय के साथ काम करने का मैसेज दे रही है। नजर लोकसभा चुनाव पर है, जहां 19 सीटों पर ईसाई वोटर्स प्रभावी हैं। ईसाई समुदाय को साधने के पीछे की सबसे बड़ी वजह लोकसभा चुनाव 2024 है। झारखंड, केरल और पूर्वोत्तर राज्यों में ईसाइयों की आबादी काफी तादाद में है। Centre for the study of developing societies यानी कि CSDS के डेटा के मुताबिक देश की 19 लोकसभा सीटें ऐसी हैं जहां ईसाई आबादी 20% से ज्यादा है। इनमें 2 सीटें ऐसी हैं जहां 85% के करीब ईसाई वोटर्स हैं, यानी कि 19 सीटों पर जीत हार का गणित ईसाई वोटर्स ही तय करने वाले हैं। BJP ने 2014 में ईसाई बहुल 19 में से 5 सीटों पर जीत हासिल की थी, जबकि कांग्रेस को 8 और अन्य को 6 सीटें मिली। 2019 में BJP की सीटों की संख्या में जहां बढ़ोतरी हुई, वहीं ईसाई बहुल इलाकों में सीटें कम हो गईं। 2019 में 19 में से कांग्रेस का 10, BJP को 4 और अन्य को 5 सीटें मिली। झारखंड की दोनों लोकसभा सीटें खूंटी और लोहरदगा में BJP ने जीत हासिल की थी। मगर केरल, जहां आंकड़ों के हिसाब से सबसे ज्यादा ईसाई हैं, यहां के लिए अलग स्ट्रैटेजी है। 2011 जनगणना के मुताबिक केरल की लगभग 3.5 करोड़ की आबादी में लगभग 18% ईसाई वोटर हैं। पिछले विधानसभा चुनाव में राज्य के दो प्रमुख मलंकारा ऑर्थोडॉक्स सीरियाई चर्च और दूसरे गुट यानी कि जैकबाइट चर्च के बीच लड़ाई में एलडीएफ यानी कि लेफ्ट डेमोक्रेटिक फ्रंट को फायदा मिला था। पार्टी इस बार दोनों चर्चों के बीच सुलह कराने में जुटी हुई है। राज्य के 2021 के विधानसभा चुनाव में यहां भाजपा को 11.3% ही वोट मिले थे।
भाजपा की स्ट्रैटेजी पसमांदा मुसलमानों को रिझाने वाली रामपुर की स्ट्रैटेजी से थोड़ी मेल खाती है। कई लोगों को लगता है कि रामपुर और आजमगढ़ जैसी जगहों में सपा का किला पसमांदा मुसलमानों की मदद से ही ढहा है। हालांकि इस पर भी सवाल है क्योंकि आजम खान के गढ़ में यानी कि रामपुर में केवल 33% वोटिंग हुई थी और इंडियन एक्सप्रेस की एक रिपोर्ट के मुताबिक मुस्लिम बहुल इलाकों में सबसे कम वोटिंग दर्ज की गई थी। तो ये कहना कि पसमंदा मुसलमानों ने BJP का साथ दिया, ये थोड़ा अटपटा लग सकता है। दोनों सीट जीतने के बाद लोकसभा चुनाव 2024 को लेकर BJP अपना वोट बैंक बढ़ाने की कोशिश कर रही है। करीब 80 सीटें ऐसी हैं जहां पसमांदा वोटर्स बहुल संख्या में हैं। स्ट्रैटेजी के तहत ही 2019 के अंत में राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ यानी RSS ने ईसाई समुदायों को साधने के लिए राष्ट्रीय ईसाई मंच बनाया था। इस मंच की कमान कभी सोनिया गांधी के करीबी रहे टॉम वडक्कन को दी गई है। वडक्कन BJP के प्रवक्ता भी हैं और देश भर में ईसाई समुदायों के साथ लगातार बैठक भी कर रहे हैं। संघ ने 2016 में पहली बार ईसाई मंच बनाने की पहल की थी, लेकिन चर्चों के बीच बातचीत हो नहीं पाई, बन नहीं पाई। इसके बाद मुस्लिम मंच के कोऑर्डिनेटर और प्रचारक इंद्रेश कुमार को इसकी जिम्मेदारी दी गई थी। तो देखिए, ये बात तो तय है कि भारत इतना बड़ा देश है और यहाँ इतने अलग-अलग धर्म और संस्कृति के लोग रहते हैं कि इस पर हुकूमत के लिए सबको साथ रखकर चलना भी ज़रूरी है और शायद यही BJP कहीं ना कहीं समझ रही है। मगर बड़ा सवाल ये भी है कि क्या ये केवल 2024 के पार्टी की जीत के लिए है या फिर वाकई में BJP को देश के अल्पसंख्यकों की परवाह है। ईसाइयों के हक की बात करने वाली संस्था यूनाइटेड Christian फोरम यानी कि यूसीएफ के अनुसार केवल जनवरी 2022 से जुलाई 2022 तक ही भारत में ईसाइयों पर 302 हमले हुए हैं। जनवरी में 41, फरवरी में 35, मार्च में 35, अप्रैल में 40, मई में 58, जून में 38 और जुलाई में 55 ऐसे केसेस दर्ज किए गए हैं। इन सब में भाजपा सरकार द्वारा शासित उत्तर प्रदेश में सबसे ज्यादा केसेस दर्ज हुए हैं, which are 84। Anti conversion laws की वजह से भी ईसाइयों में नाराजगी है। ये ऐसे कानून हैं जहां खुद को निर्दोष साबित करना बहुत कठिन हो जाता है। तो अगर सही मायनों में देखा जाए तो चुनरी में दाग तो बहुत हैं। अब भाजपा इन्हें कैसे धोती है उसका एक नमूना तो ये है। आगे देखी जाएगी कि क्या ये भोजन आयोजन और अल्पसंख्यक नेताओं और पादरियों से बातचीत वोट बैंक में तब्दील होती भी है या फिर हवाबाजी में निकल जाती है। हमें बताएं कि आपको क्या लगता है, क्या देश के ईसाइयों का वोट भाजपा की तरफ इस बार शिफ्ट होगा? कमेंट बॉक्स में बताएं। फिलहाल मुझे दें इजाजत, मैं हूं साहिबा खान और आप देख रहे हैं UNCUT.